लोग करते हैं जिस हाल में दुआ मरने की, उस हाल में हमने कसम जीने की खाई है।
UP police 2023 साठ हजार से ज्यादा वैकेंसीज मौका बेशक बड़ा है लेकिन कई चुनौतियाँ लिए खड़ा है।
चुनौतियाँ चाहे जो भी हो, उनसे निपटने के लिए आपको आवश्यकता है बेहतरीन कंटेंट और जबरदस्त टीम की, जिसकी पूरी जिम्मेदारी लेता है आपका अपना SSC maker परिवार। उत्तर प्रदेश पुलिस की सबसे जबरदस्त तैयारी कराने के लिए SSC maker लेकर आया है आपके लिए सिपाही बैच, जो देता है आपको उत्तर प्रदेश पुलिस में 100% सिलेक्शन की गारंटी। तो बिना देरी किए आज ही ज्वाइन करें SSC maker का सिपाही बैच और करें अपने सिलेक्शन को पक्का। अधिक जानकारी के लिए डाउनलोड करें SSC maker का ऐप और दिए गए नंबर पर कॉल करें।
नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप सभी? मैं अश्वनी चौधरी एक बार फिर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार SSC maker में। आज हम डिस्कस करेंगे एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक गवर्नर राज्यपाल, जो कि भाग छः आर्टिकल एक सौ बावन से लेकर दो सौ सैंतीस तक इसमें प्रावधान है। वैसे अगर मैं देखा जाए संघ सरकार के बारे में, हालांकि आर्टिकल्स जो हैं ये rajyapal से संबंधित हम यहाँ पर करेंगे, लेकिन भाग छः का ये पार्ट है जो हमारा भाग छः है, इसमें आर्टिकल एक सौ बावन से एक सौ दो सौ सैंतीस तक इसमें चीज़ें वर्णित हैं। तो उनके बारे में हम डिस्कस करेंगे कि विधान परिषद कहाँ पर है, विधानसभा कहाँ पर है, विधानसभा का गठन कैसे होगा, परिषद का गठन कैसे होगा, है ना। लेकिन आज का जो टॉपिक रहने वाला है ये हमारा rajyapal से संबंधित होगा, है ना। तो यहाँ पर जो ये आर्टिकल एक सौ बावन से दो सौ सैंतीस लिखा है, ये है आपका राज्य सरकार, या जिसको हम क्या कहते हैं राज्य विधानमंडल भी इसमें शामिल है, वो सारी चीज़ें शामिल हैं। जैसे आपने भाग पाँच में संघ सरकार के बारे में पढ़ा था, तो उसके बारे में आज यहाँ पर हम चर्चा करने वाले हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक होने वाला है, चाहे फिर आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, ये सभी के लिए आपकी क्लास इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो सबसे पहले यहाँ पर शुरुआत करते हैं, थोड़ा सा बेसिक चीज़ों को जानते हुए चलेंगे, है ना। बेसिक जो हमारे फंडामेंटल्स हैं उनको हम समझेंगे कि क्या है क्या नहीं है, तभी चीज़ें समझ में आना आपको प्रारंभ होगा। जैसे आपने पढ़ा था संघ सरकार में कि जो कार्यपालिका के प्रमुख होते हैं वो राष्ट्रपति होते हैं, उसी प्रकार से यहाँ पर जो राज्य की कार्यपालिका होती है उसके प्रमुख rajyapal होते हैं। तो कुछ बच्चों को काफ़ी डाउट्स थे, मैंने देखा कमेंट्स में, उनको ये डाउट्स रहा है कि राज्य सभा, लोकसभा, विधान परिषद, विधानसभा, इनमें बड़ा कंफ्यूजन है कि ये कहाँ पर होती है, कैसे होती है। हालांकि कुछ बच्चों के डाउट जब मैं संघ सरकार आपको कराता था तब क्लियर हुए थे, है ना, कि लोकसभा क्या है, राज्यसभा क्या है। तो अभी भी डाउट बचा हुआ है बच्चों का कि विधानमंडल जो है हमारा, इसमें किस प्रकार से विधानसभा है, विधान परिषद है, ये किसके पैरेलल मानी जाती है, तो थोड़ा सा पहले बेसिक वो समझ के फिर हम rajyapal को डिस्कस करेंगे, है ना। तो यहाँ पर जैसे हम पढ़े थे संघ सरकार को लेकर, है ना, संघ सरकार या डायरेक्टली अगर मैं बात करूं, जैसे आपने केंद्र में संसद देखा है, है ना, संसद पार्लियामेंट जो हमारी है संसद, संसद में आपने देखा है कि हमारे दो हाउसेज होते हैं, एक लोकसभा और एक राज्यसभा, ये दो हाउस हमारे होते हैं, है ना, एक राज्यसभा। हमारे केंद्र स्तर पर कानून बनाने की सबसे बड़ी जो संस्था है ये संसद है। सेम इसी के पैरेलल आपको समझना है राज्यों में, है ना, जो राज्य विधानमंडल जिसको हम कहते हैं, राज्य विधान यानी कि विधि विधान बनाने वाला एक आयु संस्था आप कह सकते हैं, मंडल कह सकते हैं। तो यहां पर भी दो सदन होते हैं भाई, है ना, एक होता है विधानसभा, एक क्या होता है विधान सभा होता है, एक होता है आपका विधान परिषद। क्या होता है भाई? विधान परिषद। ये दोनों को याद रखना है, दोनों को आप याद रखिएगा, एक होता है विधानसभा, एक होता है विधान परिषद। क्लियर? ठीक है, ये हो गया आपका संसद यानी कि पार्लियामेंट को लेकर, ये हो गया आपका किसे लेकर, राज्य विधानमंडल को लेकर, जिसमें दो सदन होते हैं, विधानसभा और विधान परिषद। ये हमारा लोकसभा के समान होता है, किसके? ये होता है लोकसभा के समान, या आप कह सकते हैं ये अस्थायी सदन है। कैसा सदन है? ये अस्थायी सदन है, या आप कह सकते हैं इसका जो चुनाव होता है इसमें संसद सदस्यों का, जो विधानसभा के सदस्य होते हैं, ये प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष नहीं प्रत्यक्ष तरीके से होता है, प्रत्यक्ष चुनाव इनका होता है भाई, ठीक है। ये किसके पैरेलल माना जाता है? ये माना जाता है लोकसभा के पैरेलल। जैसे लोकसभा के सदस्यों का चुनाव होता है या लोकसभा का गठन होता है, सेम उसी प्रकार से विधानसभा होती है, ठीक है। एक होता है विधान परिषद, ये इसके सदस्यों का चुनाव होता है अप्रत्यक्ष तरीके से। एकल संक्रमणीय पद्धति जो आप पढ़ते हो या चुनाव प्रणाली जो आपने पढ़ा है, उससे इसका क्या होता है, चुनाव होता है भाई, ठीक है। यहां पर एक चीज और आपको समझनी है कि जो विधान परिषद है, क्या ये भारत के सभी राज्यों में है? अगर ये क्वेश्चन आपसे पूछ लिया जाए तो ये भारत के सभी राज्यों में नहीं है। भारत में केवल छह ऐसे राज्य हैं जहां पर विधान परिषद है। अगर इन छह की मैं बात करता हूं तो सबसे पहले आपको याद रखना है उत्तर प्रदेश हो जाएगा या यूपी हो जाएगा, ध्यान रखिएगा, है ना, क्या हो जाएगा, यूपी हो जाएगा, ध्यान रखेंगे। उत्तर प्रदेश सबसे पहले राज्य आपको ध्यान रखना है कि उत्तर प्रदेश में विधानसभा है, सॉरी विधान परिषद है। दूसरा आपका बिहार आ जाएगा, तीसरे नंबर पर आपका क्या आ जाएगा, तेलंगाना आ जाएगा, तेलंगाना में है। तो छह टोटल राज्य हमारे ऐसे हैं जहां पर विधान परिषद है भाई, ठीक है ना। आंध्र प्रदेश इसमें आ जाएगा, आंध्र प्रदेश आ जाएगा। इसके बाद आपका क्या आ जाएगा, आंध्र प्रदेश, है ना, आंध्र प्रदेश इसमें आ जाएगा। इसके बाद क्या आ जाएगा आपका? कर्नाटक और महाराष्ट्र, कर्नाटक और महाराष्ट्र, कर्नाटक और महाराष्ट्र। ये छह ऐसे राज्य हैं जिनमें विधान परिषद है। बाकी अगर मैं बात करता हूं यहां पर हमारे 28 राज्य हैं जहां पर विधानसभाएं हैं, दो हमारे केंद्र शासित प्रदेश हैं, दो हमारे यूटीज हैं। जैसे यूटीज की मैं बात करता हूं, यूटी में कौन कौन से हैं? एक आपका दिल्ली है और एक पुडुचेरी है, है ना। दिल्ली व पुडुचेरी, इन दो यूटीज में क्या है? दो यूटीज में विधानसभा है। यहां पर मुख्यमंत्री का चुनाव होता है भाई, यहां पर क्या होता है? मुख्यमंत्री का चुनाव होता है, ध्यान रखिएगा। क्लियर है? तो मैं आपको समझा रहा था यहां पर कि ये किसके पैरेलल है। तो यहां पर विधानसभा लोकसभा के पैरेलल है, या आप कह सकते हैं कि जिस प्रकार से केंद्र स्तर पर लोकसभा है उसी प्रकार से राज्यों में इसके पैरेलल किसको माना जाता है? तो विधानसभा को माना जाता है। और इसी प्रकार से जिस प्रकार से केंद्र में राज्यसभा है उसी प्रकार से राज्यों में विधान परिषद होती है। और इनके जो संवैधानिक प्रमुख होते हैं ये कौन होते हैं भाई? Rajyapal होते हैं। इनके संवैधानिक प्रमुख कौन है? ये Rajyapal है भाई दोस्तों, ध्यान रखना। हमारे जो गवर्नर होते हैं, Rajyapal होते हैं, वो इसके क्या होते हैं? प्रमुख होते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, पूछिएगा तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे। अपना प्रीवियस एक बार उठा के आप देखिएगा, ठीक है। जिस प्रकार से हमारी जो राज्य में संवैधानिक प्रमुख Rajyapal है, उसी प्रकार से अगर मैं संघ सरकार या फिर संसद की बात करता हूं तो यहां पर जो राज्य के प्रमुख होते हैं या ना सरकार के प्रमुख जिनको कहा जाता है, ये हमारे प्रेसिडेंट यानी कि राष्ट्रपति होते हैं। कौन होते हैं भाई? राष्ट्रपति होते हैं। तो कुछ बेसिक सा था जो आपको प्रॉब्लम करता था बार बार, है ना, बड़ा प्रॉब्लम ये क्रिएट करता था कि ये कैसे होगा, ये क्या होगा। तो इसको एक बार देखेंगे आप, है ना। चलिए तो यहां से शुरुआत करेंगे हम। सबसे पहले मैं भाग छह में क्या-क्या पढ़ना है उसको देख लीजिएगा। भाग छह में हम क्या-क्या डिस्कस करने वाले हैं उसको एक बार देखेंगे भाई। भाग छह संघ सरकार का नहीं, ये राज्य सरकार का भाग है। दोनों में डिफरेंस आपको पता होना चाहिए। राज्य सरकार इसमें हम पढ़ेंगे, क्या पढ़ेंगे भाई? राज्य सरकार पढ़ने वाले हैं। तो इसमें क्या-क्या आपके टॉपिक्स आएंगे, उन टॉपिक्स को आपको देखना है एक बार, ठीक है। सबसे पहले हम बात करेंगे Rajyapal को लेकर, जो हमारे गवर्नर होते हैं। इसके बाद हम बात करेंगे यहाँ पर हमारे जो चीफ मिनिस्टर्स होते हैं, मुख्यमंत्री होते हैं राज्यों के, है ना। इसके बाद यहाँ पर हम बात करेंगे जो आपका क्या होता है, यहाँ पर होता है मुख्यमंत्री के अलावा जो होते हैं, क्या होते हैं, ये होते हैं आपके मंत्री परिषद जो होती है, क्या होती है? मंत्री परिषद जो होती है। इसके बाद आपका क्या आ जाएगा? यहां पर आ जाएगा महाधिवक्ता। महाधिवक्ता जिसको अटॉर्नी जनरल आपने केंद्र सरकार के स्तर पर पढ़े होंगे, जब सेंट्रल गवर्नमेंट में आपको पढ़ा रहा था, है ना, भाग पांच हम पढ़ रहे थे, उसमें अटॉर्नी जनरल हुआ करते थे, जिसको भारत का महान्यायवादी कहा जाता था। तो यहां पर भी क्या है, यहां पर भी ये महान्यायवादी ही है, है ना, लेकिन इनको यहां पर बस इनको महाधिवक्ता कहा गया है। भारत सरकार के मुंशी का ही ये काम करेंगे, सॉरी वकील का, है ना, ये राज्य सरकार के वकील का काम करेंगे, वहां पर वो भारत सरकार के वकील के रूप में कार्य करते हैं। क्लियर? तो यहां सबसे पहले जो हमारा टॉपिक होगा ये होगा हमारा rajyapal, उसके बाद हम पढ़ेंगे मुख्यमंत्री, इसके बाद हम पढ़ेंगे आपका मंत्री परिषद, और इसके बाद हम पढ़ेंगे आपका महाधिवक्ता। ये सारी चीजें हमें क्लियर करते हुए यहाँ पर चलना होगा। तो भाई सबसे पहले बात करते हैं rajyapal को लेकर। हमारे जो गवर्नर हैं या rajyapal हैं, है ना, इनको लेकर हम चर्चा करेंगे। rajyapal, तो सबसे पहले तो आपको ये समझना है कि rajyapal का जो प्रावधान है ये कहाँ पर है, कैसे है, ये मैं आपको बता चुका हूँ। भाग पांच में इसका प्रावधान है, है ना, भाग छह में, सॉरी, है ना, भाग छह में इनका प्रावधान है हमारे गवर्नर का। तो राज्य सरकार का जो संवैधानिक प्रमुख है ये किसे कहा गया है? अगर आपसे क्वेश्चंस पूछ लिया जाए कि राज्य सरकार का संवैधानिक प्रमुख कौन होता है, तो आपको ध्यान रखना है संवैधानिक प्रमुख rajyapal होते हैं। जैसे आप केंद्र के स्तर पर पढ़ते हो कि राज्य सरकार का संवैधानिक प्रमुख कौन है, rajyapal है। उसी प्रकार से संसद पर या संघ सरकार में केंद्र का या संघ सरकार का जो प्रमुख होगा ये कौन होगा, ये हमारे राष्ट्रपति होते हैं, प्रमुख होता है भाई, ठीक है ना, प्रमुख होता है, ये याद रखिएगा, ठीक है। चलिए दूसरा यहां पर आपको ध्यान रखना है, इनसे और क्वेश्चंस बनते हैं कि नाम मात्र का प्रमुख किसे कहा जाता है, है ना। आपसे क्वेश्चंस बनेगा कि निम्नलिखित में से नाम मात्र का प्रमुख किसे कहा जाएगा, तो राष्ट्रपति ऑप्शंस में होगा, है ना, प्रधानमंत्री ऑप्शंस में होगा, है ना, या फिर आपका महान्यायवादी ऑप्शंस में होगा, या फिर आपका कैग ऑप्शंस में होगा। तो केंद्र पर भी आपको याद रखना है कि राष्ट्रपति होते हैं। अगर राष्ट्रपति ऑप्शंस में नहीं है, rajyapal ऑप्शंस में है, और क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से पूछा जाए कि राज्य स्तर पर, है ना, संवैधानिक प्रमुख कौन होता है, तो वो होते हैं हमारे rajyapal, है ना, नाम मात्र के, उनके नाम से ही कार्य होते हैं, उनके बिहाफ पर कोई और कार्य कर रहा होता है। मुख्यमंत्री कार्य कर रहे होते हैं या फिर वो किसी के द्वारा या किसी से कहकर अपनी शक्तियों का प्रयोग करा सकते हैं। ये इस बात का उल्लेख हमारे आर्टिकल्स में दिया गया है। जब आगे धीरे धीरे हम आर्टिकल्स को पढ़ेंगे तो इन सभी चीज़ों को आपको विशेष तौर पर पढ़ना होगा और ये चीज़ें आपको पढ़ाई भी जाएंगी, है ना, कि भाई आर्टिकल एक सौ तिरपन किससे संबंधित है, एक सौ चौवन में क्या प्रावधान है, एक सौ पचपन में क्या प्रावधान है, प्रोविजंस जो दिए गए हैं उनके बारे में हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। चलिए, तो यहां पर आपको लिखना है कि राज्य का नाम मात्र प्रमुख जो होते हैं ये rajyapal होते हैं।
राज्य का नाम मात्र प्रमुख rajyapal होते हैं, rajyapal होते हैं। एक क्वेश्चन और यहां से बनता है, एक क्वेश्चन ये बनता है कि राज्य की कार्यपालिका का संचालन किसके नाम से होता है या उसकी शक्ति किसके पास है। जैसे आपने आर्टिकल तिरपन में पढ़ा होगा, है ना, आर्टिकल 53 में आपने पढ़ा होगा कि संघ की कार्यपालिका की शक्ति राष्ट्रपति में निहित है, वो उसका उपयोग या तो स्वयं या किसी के बिहाफ पर, उसको अपने बिहाफ पर किसी से करा सकते हैं, कोई उनकी शक्ति का प्रयोग कर सकता है उनके कहने पर। इसी प्रकार से हमारे जो rajyapal हैं ये भी हमारी राज्य कार्यपालिका के प्रमुख होते हैं। ये उस शक्ति का प्रयोग या उस कार्य के लिए खुद से आ, कार्य कर सकते हैं या फिर अपने बिहाफ पर किसी से वो कार्य करा सकते हैं। ठीक है, तो ये यहां पर आपको याद रखना है। तो यहां पर आप लिखेंगे क्या है कि सरकार का वास्तविक जो प्रमुख होता है, ये भी क्वेश्चन बन सकता है, है ना, सरकार का जो वास्तविक प्रमुख है कौन है? मुख्यमंत्री है। लिखिएगा, सरकार का वास्तविक प्रमुख मुख्यमंत्री होता है, वास्तविक प्रमुख मुख्यमंत्री होता है भाई। कौन होता है? मुख्यमंत्री होता है। नाम मात्र के कौन होंगे? नाम मात्र के होंगे भाई आपके rajyapal, लेकिन वास्तविक जो एक्चुअल में जिसके पास पावर है, एक्चुअल में जिसके पास पावर है वो कौन है? हमारे मुख्यमंत्री जी हैं। और नाम मात्र के कौन है? ये rajyapal हैं। ये कौन है? ये rajyapal हैं, ध्यान रखिएगा। ठीक है, चलिए यहीं से आगे शुरुआत करते हैं। आर्टिकल से यहां पर हमें स्टार्ट करना है और आर्टिकल के तहत ही हमें यहां पर चीजों को समझते हुए चलना। बस एक चीज इसमें और छोटा सा जोड़ लीजिएगा, rajyapal को केंद्र सरकार का, है ना, संघ सरकार या केंद्र सरकार का एजेंट कहा जाता है। संघ सरकार का एजेंट rajyapal को कहा जाता है। यह भी क्वेश्चन बना है, एजेंट कहा जाता है भाई। ये क्वेश्चंस भी एग्जाम में पूछा गया है कि संघ सरकार का एजेंट निम्नलिखित में से कौन है। तो ये चार इनको विभिन्न विभिन्न नामों से या इनके नाम के आगे जो शब्दों का यूज किया जाता है उससे जाना जाता है। एजेंट किसे कहेंगे, नाम मात्र किसे कहा जाएगा, है ना। तो ये सारी चीजें आपको वहां पर याद रखनी है। ठीक है, चलिए अब अनुच्छेद से हमें शुरुआत करते हुए चलना है, है ना। अनुच्छेद हमें देखते हुए चलना है कि अनुच्छेद में किस बात का वर्णन है, है ना, किस बात का वर्णन है। जैसे आर्टिकल 153 क्या कहता है कि राज्यों का rajyapal होगा। बड़ा इंटरेस्टेड है, देखिएगा क्या कह रहा है कि राज्यों का rajyapal होगा। अनुच्छेद एक सौ तिरपन में इस बात का प्रावधान है कि राज्यों का rajyapal होगा, ये बात लिखी है। तो आप लिख सकते हैं कि राज्यों का rajyapal होगा, राज्यों का rajyapal होगा। ठीक है, एक ये पॉइंट्स है। दूसरा पॉइंट ये है कि एक से अधिक, एक से अधिक राज्यों के लिए एक rajyapal की नियुक्ति का प्रावधान है। एक rajyapal की नियुक्ति का प्रावधान है, नियुक्ति का प्रावधान है। अब ये क्या क्या कॉन्सेप्ट है? ये कॉन्सेप्ट ये है कि आर्टिकल एक सौ तिरपन में, 153 में इस बात को उल्लेखित किया गया है कि राज्यों के लिए एक rajyapal होगा। ये बात बिल्कुल प्रॉपर तरीके से मेंशन है। साथ ही साथ वहां पर एक बात और मेंशन की गई है कि एक राज्य के लिए, है ना, एक राज्य के लिए एक rajyapal का तो प्रावधान है, लेकिन अगर दो राज्य हैं तो दो राज्यों के लिए एक राज्य का प्रावधान, एक rajyapal एक गवर्नर का प्रावधान भी हो सकता है। तीन राज्यों के लिए एक गवर्नर का प्रावधान हो सकता है, चार राज्यों के लिए भी एक गवर्नर का प्रावधान हो सकता है। ये डिपेंड करता है हमारे राष्ट्रपति पर, क्योंकि राष्ट्रपति rajyapal की, गवर्नर की नियुक्ति करते हैं, उनके प्रसाद पर्यंत वो अपने पद पर बने रहेंगे, इस बात का उल्लेख है। ठीक है, तो इसलिए आप यहां पर कह सकते हैं कि एक राज्य व उससे अधिक राज्यों के लिए एक rajyapal का प्रावधान है। यहां पर क्वेश्चंस बनता है और बच्चे बड़ा कंफ्यूजन में रहते हैं कि यहां पर अगर ऐसा क्वेश्चन आ जाए तो फिर हम क्या करें कि दो राज्यों के लिए एक rajyapal हो सकता है या नहीं हो सकता है। बिल्कुल हो सकता है, ये प्रावधान है। ठीक है, इस पर जो डिसीजन होगा ये किसका होगा? हमारे राष्ट्रपति जी का होगा। वो चाहे तो 28 राज्यों के लिए एक rajyapal नियुक्त करें, वो चाहे, है ना, वो चाहे क्या कर लें, वो चाहे 10 के लिए एक कर लें, 2 के लिए एक कर लें, 4 के लिए एक कर लें, ये वहां पर बात आपको प्रॉपर तरीके से याद रखनी है। तो ये इतनी सी बात यहां पर मेंशन है आर्टिकल 153 में। चलिएगा, आर्टिकल 154 क्या कहता है, ये अनुच्छेद 154 क्या कहता है भाई? अनुच्छेद 154, अनुच्छेद एक सौ चौवन, 144, राज्य कार्यपालिका की शक्ति rajyapal में या गवर्नर में निहित होगी। क्या लिखा है? राज्य कार्यपालिका की शक्ति, राज्य कार्यपालिका की शक्ति, शक्ति rajyapal में निहित होगी, rajyapal में निहित होगी, जिसके बारे में मैं अभी चर्चा कर रहा था। तो यहां पर एक पॉइंट्स आपको याद रखना है कि जो कार्यपालिका की शक्ति है, एग्जीक्यूटिव पावर है, वो गवर्नर के पास में है। या तो वे स्वयं इसका प्रयोग कर सकते हैं या फिर अपने द्वारा किसी से इसका प्रयोग करा सकते हैं, अपने कहने से, अपने आदेश पर, अपनी नियुक्ति से किसी पर या किसी के द्वारा इसका प्रयोग करा सकते हैं। जैसे आपने एक पॉइंट्स पढ़ा होगा पॉलिटी में, जब आप मुख्यमंत्री पढ़ोगे उसमें इस बात को प्रॉपर तरीके से लिखा गया है कि हमारे जो प्रधानमंत्री सॉरी मुख्यमंत्री हैं, इनकी नियुक्ति कौन करेंगे? हमारे rajyapal के द्वारा इनकी नियुक्ति की जाएगी, जो भी बहुमत पद का, बहुमत दल का नेता होगा। ठीक है, अब इसमें दो कॉन्सेप्ट आपको समझने हैं। पहला कॉन्सेप्ट ये है कि जो ये अपनी पावर का प्रयोग है या तो स्वयं करेंगे, खुद से कर सकते हैं। राष्ट्रपति शासन कहीं पर लगा हुआ है तो राष्ट्रपति इनको आदेश कर सकता है कि आप पूरे प्रशासन को देखिएगा, है ना, संवैधानिक तंत्र विफल है तो खुद आप देखिएगा। या फिर क्या हो सकता है, या फिर ये अपने बिहाफ पर किसी से उन शक्ति का प्रयोग करा सकते हैं, जिसमें आपने देखा होगा कि मुख्यमंत्री और उसकी मंत्री परिषद इनकी सहायता के लिए होती है, ये भी बात लिखा गया है, है ना। ये भी बात हमारे संविधान में लिखा है कि हमारे जो चीफ मिनिस्टर व उसकी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर है वो हमारे गवर्नर की सहायता के लिए नियुक्त की जाती है। ठीक है, तो ये बात आपको याद रखनी है। तो यहां पर क्वेश्चंस कैसे बनेगा कि आर्टिकल एक सौ चौवन किससे संबंधित है, तो rajyapal की कार्यपालिका की शक्ति जो किसमें निहित है, जो निहित है rajyapal में। एग्जीक्यूटिव पावर किसके पास में है, हमारे गवर्नर के पास में। ठीक है ना। चलिए, अनुच्छेद 155 क्या कहता है भाई, अनुच्छेद 155, अनुच्छेद 155 क्या कहता है, है ना। चलिएगा, तो अनुच्छेद 155 में इस बात का उल्लेख है, राष्ट्रपति की, rajyapal की नियुक्ति कौन करेंगे, हमारे राष्ट्रपति, यानी कि गवर्नर की नियुक्ति का प्रावधान क्या है, गवर्नर की नियुक्ति का प्रावधान, या लिख सकते हैं कि rajyapal की नियुक्ति या गवर्नर की नियुक्ति, है ना। ब्रैकेट में गवर्नर भी आप लिख लीजिएगा, कभी-कभी गवर्नर शब्द भी मिल जाता है, कि नियुक्ति राष्ट्रपति करेंगे, कि नियुक्ति राष्ट्रपति करेंगे या राष्ट्रपति करते हैं, जो भी आप लिखना चाहें करेंगे। तो यहां से क्वेश्चंस काफी बार आया है, आपको चार ऑप्शंस दे देगा कि निम्नलिखित में से rajyapal की या गवर्नर की नियुक्ति कौन करता है, है ना। प्रधानमंत्री करते हैं, मुख्य न्यायाधीश करते हैं, या फिर हमारे राष्ट्रपति करते हैं, या फिर हमारी मंत्रिपरिषद जो होगी वो करेगी। तो यहाँ पर इस बात को प्रॉपर तरीके से समझ लेना है आपको कि हमारे जो राष्ट्रपति हैं वो नियुक्ति करते हैं। आर्टिकल 155 में इस बात को उल्लेखित किया गया है। आपको ऑप्शंस में मुख्य न्यायाधीश भी मिलने वाले हैं भाई, कभी आप ये सोचे कि मुख्य न्यायाधीश नहीं मिलेंगे, आपको मुख्य न्यायाधीश भी मिलने वाले हैं, ध्यान रखेंगे इस चीज को प्रॉपर तरीके से, ठीक है। चलिए, आर्टिकल 156, अनुच्छेद 156 या 156 में किस बात का उल्लेख है? ये rajyapal की कार्यकाल या पदावधि जिसको कहते हैं, टेन्योर जिसको कहा जाता है, इनका जो कार्यकाल है किसका, rajyapal का, है ना, कार्यकाल, कार्यकाल या पदावधि जो भी आप करना चाहें, पदावधि, कार्यकाल जो भी आप लिखना चाहें, इसके बारे में यहां पर प्रॉपर मेंशन है, है ना। सामान्यतः अगर देखा जाए तो पांच साल इनका कार्यकाल होता है। इनकी नियुक्ति को लेकर पांच साल तक पद पर बने रहेंगे, बन, पद पर बने रहेंगे रहेंगे। ये सामान्य परिस्थिति है। ये क्या है? ये सामान्य परिस्थिति भाई ऐसा है, सामान्यतः ये पांच साल तक बने रहते हैं। लेकिन एक यहां पर और मेंशन है, एक चीज को मेंशन किया गया है कि राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत, है ना, एक क्वेश्चन यहां पर बनता है, राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत, प्रसाद पर्यंत पद पर बने रहना, प्रसाद पर्यंत पद पर बने रहना, पद पर बने रहना, है ना। तो ये भी प्रावधान है। अगर सामान्यतः देखा जाए तो हमारे राष्ट्रपति की नियुक्ति पांच साल के लिए होती है, लेकिन हमारे प्रेसिडेंट, सॉरी rajyapal के, है ना, जो हमारे प्रेसिडेंट हैं, ये अपने प्रसाद पर्यंत का मतलब ये हुआ कि जब तक ये चाहेंगे तब तक ये अपने पद पर बने रहेंगे। अब वो पांच साल भी हो सकता है, सात साल भी हो सकता है, दो साल भी हो सकता है, छह महीने भी हो सकता है, चार दिन भी हो सकता है, पांच दिन भी हो सकता है, डिपेंड करता है उनकी इच्छा पर। इसलिए प्रसाद पर्यंत शब्द का वहां पर यूज किया गया है। किसका? प्रसाद पर्यंत जो शब्द है इसका यहाँ पर यूज किया गया है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा आपका यहाँ पर ऑप्शंस आपको देखकर टिक करना होगा, ठीक है। अब यहां पर बात आती है, अगर यहीं पूछ लिया जाए कि ये त्याग पत्र किसको देंगे भाई अपना, अगर यहां पर आपसे पूछ लिया जाए कि हमारे rajyapal अपना त्याग पत्र किसे सौंपेंगे, तो ये अपना त्याग पत्र राष्ट्रपति को सौंपते हैं। किसे? राष्ट्रपति को सौंपते हैं, ध्यान रखना इस बात को। क्वेश्चंस दोनों सेम हैं, किनको शपथ कौन दिलाता है वो नहीं मैं बात कर रहा हूं, इनकी नियुक्ति कौन करता है, इनकी नियुक्ति कौन करता है। शपथ वाला मामला भी आपको यही समझा दूंगा, जस्ट इसी के बराबर में आप समझ जाना कि शपथ का मामला क्या है भाई, है ना। शपथ वाला जो सीन है वो क्या है उसको यहीं पे आप समझ लेंगे। लेकिन इनका त्याग पत्र किसको ये अपना सौंपते हैं? राष्ट्रपति को अपना त्याग पत्र सौंपते हैं। क्लियर यहां तक, ठीक है ना। ये एक राज्य में कार्यकाल पूरा करने के बाद दोबारा भी उस राज्य में नियुक्त किए जा सकते हैं, यह भी याद रखना। अब आपके दिमाग में चीजें चल रही होंगी कि एक समय यानी कि मान के चलें कि यूपी के कोई rajyapal हैं, जैसे अभी फिलहाल में आनंदीबेन पटेल हैं, काफी लंबे समय से वो बनी हुई हैं। अगर मान के चलिएगा उनका कार्यकाल पांच साल तक बना हुआ था, क्या इनको दोबारा से फिर नियुक्त किया जा सकता है? बिल्कुल किया जा सकता है। एक राज्य में इनको कितनी भी बार नियुक्त किया जा सकता है, कोई भी इसमें टाइम लिमिट नहीं होता कि एक बार या एक टर्म के बाद हम बदल देंगे, दो टर्म के बाद हम बदल देंगे, ऐसा नहीं है। जब तक चाहें जब तक उसको आप रख सकते हैं। तो ये इसमें कार्यकाल को लेकर हो गया। इनका ट्रांसफर हो सकता है, कम कार्यकाल के लिए दूसरे कार्यकाल में पूरा करने के लिए हो सकता है, ठीक है।
हाँ, तो ये आपको ध्यान रखना है यहाँ पर चीजें। और यहीं पर आपको एक शपथ के बारे में यहीं पर मेंशन करा दूं, आपका जो डाउट है क्लियर हो जाएगा। इनको शपथ कौन दिलाता है? शपथ का जो प्रावधान है आर्टिकल एक सौ उनसठ में है, अनुच्छेद एक सौ उनसठ में। आपको कंफ्यूज नहीं होगा, है ना, कंफ्यूजन नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि मैंने दोनों के बारे में यहां पर मेंशन कर दिया। यहां पर एक सौ छप्पन में कार्यकाल है, एक सौ उनसठ में क्या है, एक सौ उनसठ में हमारे शपथ है। तो इनको शपथ कौन दिलाएगा? ये संबंधित राज्य के मुख्य न्यायाधीश। लिखेंगे इस बात को, संबंधित राज्य के मुख्य न्यायाधीश, राज्य के मुख्य न्यायाधीश, मुख्य न्यायाधीश। जैसे मान के चलिएगा कि बिहार में किसी राज्यपाल को नियुक्त करना है, तो बिहार में जो पटना हाई कोर्ट है, पटना हाई कोर्ट के जो मुख्य न्यायाधीश होंगे वो इनको शपथ दिलाएंगे। ये सभी राज्यों के मैं बारे में बात कर रहा हूं, चाहे फिर वो कोई भी राज्य हो, बिहार हो, असम हो, है ना, जहां पर भी राज्यपाल की नियुक्ति की जाए, तो इनमें से जो भी होगा वहां के जो संबंधित राज्यपाल हैं वो ही इनको शपथ दिलाएंगे, है ना, वही क्या करेंगे, इनको शपथ दिलाएंगे। इस बात का उल्लेख किया गया है आर्टिकल 59 में। भाई क्लियर यहां तक किसी को कोई डाउट नहीं रहना चाहिए किसी भी प्रकार का। कोई डाउट अगर रहता है तो आपको प्रॉब्लम्स वहां पर हो जाएगी, ठीक है। चलिए क्लियर, चलिएगा। आर्टिकल एक सौ सत्तावन क्या कहता है? आर्टिकल एक सौ सत्तावन या अनुच्छेद एक सौ सत्तावन में क्या प्रावधान है योग्यता को लेकर? योग्यता, योग्यता है ना, क्या प्रावधान है? योग्यता, यानी कि क्वालिफिकेशंस। राज्यपाल कौन व्यक्ति बन सकता है, ये कौन व्यक्ति राज्यपाल नहीं बन सकता, इस बात को प्रॉपर तरीके से मेंशन किया गया है। तो यहां पर याद रखिएगा कि आपको कुछ क्राइटेरियाज हैं, कुछ क्वालिफिकेशंस हैं जो राज्यपाल बनने के लिए दिया गया है। जैसे भारत का नागरिक होना चाहिए, पचास पाँच साल सॉरी थर्टी फाइव ईयर उसकी एज होनी चाहिए, लाभ के पद पर नहीं होना चाहिए, दिवालिया घोषित नहीं होना चाहिए। कुछ शर्तें हैं, है ना, योग्यता को लेकर या पद को लेकर कुछ शर्तें हैं जो फुलफिल करनी होती है। जैसे आप कोई फॉर्म भरते हो तो उसमें भी इस प्रकार की शर्तें रख दी जाती हैं, है ना, कि भाई आप जो हैं ट्वेल्थ पास होने चाहिए, टेंथ पास होने चाहिए, या फिर आपका हाइट इतना होना चाहिए, चेस्ट इतना होना चाहिए, है ना, या फिर आपको फिजिकल इतना फिट होना चाहिए, आपकी आइज जो है सिक्स बाई सिक्स होनी चाहिए। तो ये कुछ क्राइटेरियाज होते हैं जो फुलफिल करने होते हैं। हर पद के लिए अलग अलग है, हर कंडीशंस में अलग अलग होती है, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पर राज्यपाल को लेकर क्या है कि ये भारत के नागरिक होने चाहिए, सबसे पहले भारत के नागरिक होने चाहिए भाई, नागरिक। दूसरा, 35 वर्ष आयु पूर्ण कर चुके हों, 35 वर्ष आयु पूर्ण कर चुके हो, पूर्ण हो, है ना, 35 हो मैक्सिमम, कोई कितना भी, अधिकतम कोई सीमा नहीं। यहां पे लिख देता हूं फिर आपको कंफ्यूजन नहीं होगा। अधिकतम कोई सीमा नहीं है, कोई सीमा नहीं है, यानी कि अगर आप 65 साल के भी हैं तो भी आप राज्यपाल बन जाओगे, आप 95 साल के भी हैं तो भी हैं, 100 के हैं तो भी हैं। यहाँ पर मिनिमम का है, मैक्सिमम का नहीं है। मिनिमम कितना है? 35, यानी कि 35 वर्ष मिनिमम है। इसके बाद आपका मैक्सिमम कितना भी हो सकता है, कोई भी प्रावधान नहीं है। लाभ के पद पर ना हो, है ना, लाभ के पद पर ना हो, लाभ के पद पर न हो। क्लियर बातें समझ में आई? यानी कि आप किसी भी कंपनी में एमडीसीओ के पद पर ना हो, किसी भी कंपनी में फॉर एग्जांपल मान लीजिए कोई कंपनी है, आप उसमें एमडी हैं, आप उसमें सीईओ हैं, आप उसमें अध्यक्ष हैं, तो ये लाभ का पद माना जाएगा। यहां पर आप नहीं होने चाहिए, इन पदों पर आपकी नियुक्ति नहीं होनी चाहिए। अगर है तो आपको पहले वहां से रिजाइन देना होगा, तभी जाकर आप राज्यपाल पद के लिए एलिजिबल हो पाएंगे। ठीक है, वहीं पर एक चीज और है कि आपसे पूछ लिया जाता है कि भाई राज्यपाल पद के लिए अगर आप किसी राज्य के सांसद हैं, है ना, या फिर विधायक हैं, है ना, या विधायक हैं, क्या आप ब-, अ, राज्यपाल बन पाओगे या नहीं बन पाओगे, क्या इनको लाभ का पद माना जाएगा? तो ये लाभ का पद नहीं है, लाभ का पद नहीं है, पद नहीं है, नहीं है भाई, ठीक है ना। चलिए, तो ये सांसद विधायक जो हैं ये सभी आपको ध्यान रखने हैं, लाभ के पद में कंसीडर इनको नहीं किया जाएगा, है ना। क्लियर यहां तक? चलिएगा आगे की कुछ कहानी है जो आपको समझते हुए चलनी है इसी में, ठीक है। हालांकि ऐसा नहीं है कि आप सांसद भी रह सकते हैं और राज्यपाल भी रह सकते हैं, ऐसा भी मत समझना इस चीज को। अगर आप किसी भी राज्य, अ, विधानमंडल में संसद हैं, विधायक हैं, तो आपको इन पदों से पहले त्याग देना होगा, पद त्याग देना होगा, तभी जाकर आप वहां पर राज्यपाल बन पाएंगे। इनको बस लाभ का पद नहीं माना गया है, इनको लाभ का पद नहीं माना गया, लेकिन इसका मतलब यह भी नहीं है कि आप एक राज्य में विधानसभा में भी रह सकते हो, राज्यपाल भी बन सकते हो, आप संसद के सदस्य भी बन सकते हो और राज्यपाल भी रह सकते हो, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा, ध्यान रखिएगा। ठीक है, चलिएगा, क्लियर यहां तक? चलिए भाई, आर्टिकल एक सौ उनसठ मैंने करा दिया आपको, उनसठ हो गया है ना, आर्टिकल उनसठ हो गया, छप्पन हो गया, आर्टिकल चौवन हो गया, पचपन हो गया, ये सारे मैं करा चुका हूं, है ना, ये सारे मैं आपको करा चुका हूं।
ठीक है ना। इसके बाद हम बात करेंगे rajyapal के जो हमारी शक्तियां हैं उनके बारे में बात करते हैं भाई। rajyapal को जो शक्तियां दी गई हैं, rajyapal की शक्तियां, है ना, rajyapal की शक्तियां, इनके बारे में बात करते हैं। rajyapal की शक्तियां, इनको क्या-क्या शक्तियां प्राप्त हैं, क्वेश्चंस बनता है। आपने सुना होगा कि, अ, मृत्युदंड पर rajyapal और हमारे राष्ट्रपति को लेकर क्या-क्या शक्तियां हैं, इनकी विधायी शक्तियां कौन सी होती हैं, इनकी कार्यपालिका की शक्ति कौन सी होती है, न्यायिक शक्ति कौन सी होती है, ना, इनकी कुछ स्वैच्छिक शक्तियां भी हैं, क्या उनका वो कहाँ पर यूज कर सकते हैं या कहाँ पर यूज नहीं कर सकते, वो सारी बातें हमें क्लियर करनी है। ठीक है, चलिए, तो यहाँ पर चार प्रकार की आपको शक्तियों के बारे में पढ़ना है। सबसे पहले हो जाएगी एग्जीक्यूटिव या फिर कार्यपालिका शक्ति, कार्यपालिका शक्ति भाई, ठीक है। दूसरा यहां पर हो जाएगा आपका विधायी शक्तियां, विधायी शक्तियां, ठीक है। तीसरा आपका यहां पर हो जाएगा वित्तीय शक्तियां, वित्तीय शक्तियां। चौथा आपका हो जाएगा यहां पर न्यायिक शक्तियां, न्यायिक शक्तियां। ये चार प्रकार की शक्तियां आपको देखने को मिल जाएंगी, है ना। ये चार प्रकार की शक्तियां आपको यहां पर देखने को मिलेंगी, कार्यपालिका की शक्ति, विधायी शक्ति और आपका न्यायिक शक्ति और वित्तीय शक्ति। इन चार शक्तियों में हमें देखना है कि, आ, कार्यपालिका की इनकी कौन-कौन सी शक्तियां होती हैं, विधायिका की कौन-कौन सी शक्तियां होती हैं, वित्तीय शक्तियां कौन-कौन सी होती हैं और न्यायपालिका की कौन-कौन सी इनको शक्तियां प्रदान की गई है भाई। ठीक है, चलिए सबसे पहले बात करेंगे कार्यपालिका की शक्तियां। एग्जीक्यूटिव पावर जो हमारे rajyapal को दिया गया है ये कौन-कौन सा है, कार्यपालिका की शक्तियां, एग्जीक्यूटिव पावर जिसको हम कहते हैं, क्या कहते हैं, एग्जीक्यूटिव पावर जिसको कहा जाता है भाई। चलिएगा भाई, बहुत बढ़िया, है ना। पहला है इसमें कि राज्य सरकार के सभी कार्य rajyapal के नाम से होंगे या उनके नाम से संपन्न होंगे। तो राज्य सरकार के सभी कार्य, है ना, राज्य सरकार के सभी कार्य, सभी कार्य rajyapal के नाम से होंगे, rajyapal के नाम से होंगे, या गवर्नर जिसको कहते हैं, गवर्नर के नाम से होंगे, है ना, यानी कि करे कोई भी, है ना, कर कोई भी सकता है कार्य को, लेकिन नाम के इन्हीं से किया जाएगा, इन्हीं के नाम से। किसी के साथ में कोई संधि समझौता करना है, कोई कोलैबोरेशंस करना है, कोई स्कीम लागू करनी है, तो क्योंकि ये संवैधानिक प्रमुख होते हैं राज्यों में, तो जो भी कार्य होंगे वो इन्हीं के नाम से किए जाएंगे। इस बात को प्रॉपर तरीके से हमारे संविधान में लिखा गया है कि हमारे संविधान के जो प्रमुख होंगे, जो भी व्यक्ति उस पद पर आसीन होगा, उसी के नाम से सारे कार्य किए जाएंगे। सरकार कोई भी कार्य करती है, कोई योजना लेकर आती है या कुछ भी लेकर आती है, फाइनली देखा जाए तो उसमें हमारे rajyapal का अहम रोल होता है, उन्हीं के नाम से वो फाइनली डिसीजन लिया जाता है। या आपने देखा होगा कि कोई भी कानून अगर पास कराना हो तो केंद्र में राष्ट्रपति की बिना सहमति के वो पास नहीं हो पाएगा, है ना। इसी प्रकार से राज्य विधानमंडल में अगर कोई भी कानून पास होता है, वो कानून का रूप तभी लेगा जब तक उस पर rajyapal के साइन नहीं हो जाते, तब तक वो कानून के रूप में अधिनियमित नहीं हो पाएगा। ठीक है, तो ये कुछ शक्तियां हैं, उनके बारे में भी पढ़ना है, लेकिन फिलहाल के लिए जो बेसिक्स बेसिक्स हैं उनको हम यहाँ पर समझते हुए चलेंगे भाई। ठीक है, चलिए दूसरा आपका क्या हो जाएगा इसमें, मुख्यमंत्री व मंत्रियों की नियुक्ति का प्रावधान या नियुक्ति करते हैं। मुख्यमंत्री व मंत्रियों की नियुक्ति rajyapal के द्वारा की जाती है, rajyapal के द्वारा की जाती है, की जाती है। कहने का मतलब यह हुआ यहां पर कि हमारे जो rajyapal होंगे ये किसकी, मुख्यमंत्री की नियुक्ति करेंगे और मुख्यमंत्री की सलाह पर ये किसकी नियुक्ति करेंगे, ये मंत्रियों की, अन्य जो मंत्री हैं उनकी नियुक्ति करते हैं। मुख्यमंत्री की नियुक्ति आपको ध्यान रखना है कि ऐसे व्यक्ति को ही मुख्यमंत्री की शपथ दिलाई जाएगी या नियुक्त किया जाएगा जो बहुमत दल का नेता हो, जो बहुमत दल का नेता हो या जिसके पास बहुमत हो कि हम इस व्यक्ति को मुख्यमंत्री बनाना चाहते हैं, ऐसे ही व्यक्ति को हमारे गवर्नर शपथ, सॉरी नियुक्त करेंगे। शपथ कौन दिलाएगा हमारे मुख्यमंत्री को, एक बार कमेंट में लिख के बताना, है ना। शपथ कौन दिलाता है, क्योंकि rajyapal को शपथ कौन दिलाते हैं, हमारे मुख्य न्यायाधीश राज्य के, संबंधित राज्य के मुख्य न्यायाधीश, संबंधित राज्य के मुख्य न्यायाधीश, ध्यान रखिएगा। ठीक है, चलिए भाई यहां पर सेकंड ये हो गया। थर्ड और क्या है इसमें, थर्ड है हमारे जो हमारे राज्यों के महाधिवक्ता हैं, इनको नियुक्त कौन करेगा, राज्यों के महाधिवक्ता, राज्य के महाधिवक्ता, महाधिवक्ता की नियुक्ति का प्रावधान, नियुक्ति करते हैं या प्रावधान आप कह सकते हैं करते हैं। जैसे केंद्र में अगर देखा जाए तो जो हमारे महान्यायवादी होते हैं उनकी नियुक्ति हमारे राष्ट्रपति करते हैं। उसी प्रकार से राज्यों में जो हमारे महान्यायवादी के समकक्ष पैरेलल माने जाते हैं महाधिवक्ता, अटॉर्नी जनरल, है ना, एडवोकेट जनरल ऑफ इंडिया जिसको कहते हैं, तो उनकी नियुक्ति हमारे राष्ट्रपति करते हैं केंद्र में और राज्यों में rajyapal करते हैं। ये rajyapal के प्रसाद पर्यंत अपने पद पर बने रहते हैं। किसके? राज्यों के, है ना, rajyapal के प्रसाद पर्यंत, प्रसाद पर्यंत पद पर बना रहना, बना रहना। क्लियर? प्रसाद पर्यंत अपने पद पर बना रहना। क्लियर यहां तक? चलिएगा भाई, ये हो गया आपका। जो हमारे राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष व सदस्य होते हैं, है ना, जो राज्य लोक सेवा आयोग आयोग के अध्यक्ष व सदस्यों की नियुक्ति व सदस्यों की नियुक्ति करते हैं, नियुक्ति करते हैं, करते हैं। अब यहां से एक क्वेश्चन और आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है कि भाई नियुक्ति तो उनकी करेंगे हमारे कौन, rajyapal या गवर्नर, लेकिन अगर इनको अपने पद से हटाना है तो इनको पद से कौन हटाएगा, चाहे वो फिर सदस्य हों चाहे वो फिर आपके अध्यक्ष हों, तो इनको हटाने का जो प्रावधान है ये राष्ट्रपति के पास में है। हटाता कौन है इनको? हमारे राष्ट्रपति जी इनको अपने पद से हटाएंगे। अगर कभी ऐसी सिचुएशंस बनती है, ऐसी कंडीशंस बनती है, तो इनको हटाने की जो शक्ति है वो किसके पास में है? वो है राष्ट्रपति के पास में। ये क्वेश्चंस आपको विशेष तौर पर ध्यान रखना है, इसको टिक आप लगा के रखेंगे, है ना, वो टिक लगा के आप रखिएगा। एक और इसमें नियुक्ति ये करते हैं जो विश्वविद्यालयों के कुलपति होते हैं, विश्वविद्यालयों के कुलपति की नियुक्ति करते हैं, कुलपति की नियुक्ति करते हैं, नियुक्ति करते हैं। कौन करते हैं? हमारे rajyapal जो है विश्वविद्यालयों में कुलपति की नियुक्ति यहां पर करेंगे, ठीक है। तो ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट इनकी शक्ति है विधायी शक्ति। कौन सी शक्ति है भाई? विधायी शक्तियां, विधायी शक्तियां भाई, ठीक है ना, विधायी शक्तियां। तो ये विधायी शक्तियों में आपको यहाँ पर कुछ पॉइंट्स हैं जो पॉइंट्स फॉर्म में याद रखना है कि क्या क्या शक्तियां उसकी हो सकती हैं। जैसे ये विधानसभा के अध्यक्ष व उपाध्यक्ष के जो पद हैं उन पर अगर कोई खाली है तो उनको पद पर नियुक्त करना, या फिर सदन का, है ना, जो विधानमंडल जब निर्वाचित होती है तो उसके पहले सदन का सत्र का संबोधन करना और आखिरी सत्र का संबोधन करना, वो इनके विधायी शक्ति का ही एक भाग है, है ना। चलिए, तो यहां पर आप लिखेंगे कि राज्य का सत्र को आहूत व सत्रावसान व विघटित करना, राज्य के सत्र को आहूत व सत्रावसान व विघटित करना, व विघटित करना, विघटित करना, है ना। ये सारी चीजें, आहूत करना क्या होता है, सत्रावसान करना क्या होता है, ये ऑलरेडी मैं आपको कंप्लीट करा चुका हूं, है ना। सब कुछ आपको पता है, मैंने बता रखा है कि भाई सत्र का सत्र का आहूत किसे कहते हैं, सत्र का स्थगन किसे कहते हैं, सत्र का विघटन किसे कहते हैं, अनिश्चित काल के लिए स्थगन किसे कहा जाएगा, है ना, निश्चित काल के लिए स्थगन किसे कहेंगे, विघटित करना किसे कहेंगे, आहूत करना। तो ऑलरेडी ये सारी चीजें आपको मैंने डन करा रखी है भाई, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आपका जो विधानसभा अध्यक्ष होते हैं, है ना, विधानसभा अध्यक्ष, विधानसभा अध्यक्ष व उपाध्यक्ष, अध्यक्ष व उपाध्यक्ष पद अगर खाली है, पद अगर खाली है, अगर खाली है तो उन पदों पर नियुक्ति करना, तो उन पदों पर नियुक्ति करना, उन पदों पर नियुक्ति करना, नियुक्ति करना, ठीक है ना। उन पदों पर क्या करना, नियुक्ति करने का प्रावधान किसका है, हमारे विधान सॉरी हमारे rajyapal को ये शक्तियां वहां पर प्रोवाइड की गई हैं कि उन पर वे क्या कर सकते हैं, नियुक्तियां कर सकते हैं भाई, ठीक है। और क्या है, और ये हमारी जो विधान परिषद होती है, जैसे मैंने आपको बताया था कि हमारी जैसे राज्यसभा है ऐसी हमारी विधान परिषद है। क्या है हमारी विधान परिषद है। तो जिस प्रकार से राज्यसभा में, है ना, जिस प्रकार से राज्यसभा में हमारे राष्ट्रपति बारह व्यक्तियों को मनोनीत करते हैं या नॉमिनेट करते हैं, मनोनीत करना या फिर नॉमिनेट करना, नॉमिनेट करना, है ना, ये करते हैं। उसी प्रकार से यहां पर एक बट्टा छह भाग कुल सदस्यों का, है ना, कुल सदस्यों का एक बटा छह भाग, कुल सदस्यों का एक बटा छह व्यक्तियों को, एक बटा छह व्यक्ति जो विभिन्न क्षेत्रों, अब ये विभिन्न क्षेत्र कौन कौन से हैं ये भी आपको ध्यान रखना है, है ना। ये विभिन्न क्षेत्रों जैसे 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 कौन कौन से क्षेत्र हैं, कला का क्षेत्र हो सकता है भाई, कला है आपका, साहित्य का क्षेत्र हो सकता है, है ना, साहित्य हो सकता है आपका, विज्ञान हो सकता है आपका, समाज सेवी हो सकता है। क्या हो सकता है? समाज सेवी हो सकता है भाई। कला, साहित्य, विज्ञान, समाज सेवा के क्षेत्र से कुल सदस्य के एक बट्टा छह का, अब कुल मान के चलिएगा कि एक सौ बहत्तर है मान लीजिएगा, तो इसका एक बट्टा छह कितना हो जाएगा? बारह, यानी कि बारह सदस्यों को ये नियुक्त कर सकते हैं। ये डिपेंड करता है कि उस विधान परिषद में कुल सदस्यों की संख्या कितना है। हमारी छह विधान परिषद हैं, यूपी, बिहार, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, महाराष्ट्र, कर्नाटक, तो इनमें अलग-अलग संख्याएं होती हैं। जरूरी नहीं कि एक में जो संख्या है दूसरे में भी वो हो जाए, तो ये अलग-अलग है। तो उन कुल सदस्यों का एक बटा छह है ना, कुल सदस्यों का एक बटा छह राज्यपाल द्वारा मनोनीत किए जाते हैं, राज्यपाल द्वारा मनोनीत किए जाते हैं, मनोनीत किए जाते हैं भाई, किए जाते हैं। क्लियर हुआ? चलेगा, यहां तक क्लियर है? कोई डाउट यहां तक किसी को नहीं होगा, मैं उम्मीद करता हूं भाई। ठीक है, चलेगा भाई। कुछ है विधायी शक्तियां इनकी हैं। कौन सी शक्तियां? विधायी शक्तियां, इनके बारे में हमें चर्चा करनी है भाई। विधायी शक्तियां कैसी हैं, क्या हैं, किस प्रकार से हैं, वो सारी चर्चाएं हम करने वाले हैं। इनको विधायी शक्तियां जो दी गई हैं ये कैसे इनका प्रयोग करते हैं। तो सबसे पहले आपको ध्यान रखना है कि ये वार्षिक वित्तीय विवरण विधानमंडल में प्रस्तुत करते हैं। जैसे हमारा जो बजट, वार्षिक वित्तीय विवरण को कहते हैं बजट। जैसे हमारे बजट जो है इसको राष्ट्रपति जी संसद में रखते हैं, सेम उसी प्रकार से ये शक्ति इनको दी गई है कि बजट को या वार्षिक वित्तीय विवरण को विधानमंडल में प्रस्तुत करना। तो यहां पर आप लिखेंगे वार्षिक, वार्षिक वित्तीय विवरण को, वार्षिक वित्तीय विवरण को, वार्षिक वित्तीय विवरण को विधानमंडल में प्रस्तुत करना, विधानमंडल में प्रस्तुत करना।
प्रस्तुत करना, ये क्या कहलाता है? ये कहलाता है इनकी विधायी शक्ति। ये वार्षिक वित्तीय विवरण का मतलब है यहाँ पर बजट। क्या है भाई? बजट यहाँ पर इसका आंसर सही हो जाएगा, है ना, बजट इसका यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। धन विधेयक इनकी पूर्व अनुमति के बाद प्रस्तुत नहीं किया जाएगा। जैसे आप देखते हो ना, लोकसभा क्या लेके आती है? धन विधेयक लेके आती है। इस केंद्र के बारे में बात करें तो हमारे राष्ट्रपति की पूर्व अनुमति के बाद ही धन विधेयक जो है, जिसको मनी बिल कहते हैं, आर्टिकल 110 में उसका प्रावधान है, वो संसद में प्रस्तुत किया जाता है। उसी प्रकार से राज्य विधानमंडल की विधानसभा जो है हमारी, वहां पर अगर मनी बिल को लेके आना है तो उससे पूर्व rajyapal की अनुमति अनिवार्य होती है। ठीक है ना, बात समझ में आई? तो यहां पर क्या हो जाएगा कि धन विधेयक, धन विधेयक राष्ट्रपति सॉरी rajyapal की या गवर्नर की, rajyapal की पूर्व अनुमति के बाद, पूर्व अनुमति के बाद विधानमंडल में प्रस्तुत होता है। विधानसभा या विधानमंडल जो भी विधानमंडल में प्रस्तुत होता है, प्रस्तुत होता है। ठीक है ना, प्रस्तुत होता है भाई। क्लियर यहां तक? यहां तक किसी को कोई डाउट है तो बताइएगा, यहां तक किसी को कोई डाउट है तो बताएंगे भाई। क्लियर हुआ यहां तक? चलिएगा, है ना। चलिए, न्यायिक शक्ति, है ना, अनु न्यायिक शक्ति, न्यायिक शक्ति इंपॉर्टेंट है, यहां से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, न्यायिक शक्ति से इनके क्वेश्चंस को पूछा जाता है। तो न्यायिक शक्तियों में ध्यान रखना, rajyapal को क्षमा अगर मृत्युदंड को छोड़ दिया जाए, है ना, हमारे जो rajyapal है मृत्युदंड को छोड़कर सभी शक्तियां इनको दी गई हैं। मृत्युदंड पर इनकी जो शक्ति है ये काफी कम है, या आप कह सकते हैं कि राष्ट्रपति की क्षमादान की शक्ति के संबंध में, जैसे क्षमा का दंड का क्षमा करना, परिविलंबन करना, विराम करना, लघुकरण करना, मृत्युदंड को माफ नहीं कर सकते, मृत्युदंड को माफ नहीं कर सकते हैं, माफ नहीं कर सकते हैं भाई, इनको ये प्रावधान नहीं है, मृत्युदंड को माफ करने का प्रावधान नहीं है। बाकी जैसे किसी की समाज सॉरी सजा है उसको कम करना, सजा का प्रारूप बदलना, जैसे किसी को कठोर 20 साल की कठोर कारावास दी गई तो उसको 10 साल की कठोर कारावास में परिवर्तित कर देना, या फिर आ, जो सजा दी गई है उम्र कैद सजा दी गई है उसको 20 साल कठोर कारावास में कर देना, तो ये प्रावधान दिए गए हैं, है ना, ये प्रावधान दिए गए हैं। लेकिन मृत्युदंड में जो शक्ति प्राप्त है वो केवल राष्ट्रपति को, किसी के मृत्युदंड को माफ करने का प्रावधान जो है ये केवल राष्ट्रपति को दिया गया है, राष्ट्रपति को प्राप्त है, है ना, राष्ट्रपति को प्राप्त है, ध्यान रखेंगे। क्लियर यहां तक? यहां तक किसी को कोई डाउट है तो बताएंगे, यहां तक कोई समस्या आपको नहीं होनी चाहिए भाई, है ना, नहीं होनी चाहिए, ध्यान रखिएगा। ठीक है, चलिए, अगर किसी जिले न्यायाधीश की या जिला न्यायाधीश की नियुक्ति होनी है, है ना, जिला न्यायाधीश की नियुक्ति पर परामर्श करते हैं कि नियुक्ति पर, नियुक्ति पर परामर्श या सलाह देते हैं, सलाह देने का प्रावधान, देने का प्रावधान। तो ये कुछ शक्तियां हैं जो यहां से क्वेश्चंस आता है, आपसे पूछ लिया जाएगा। क्वेश्चंस कैसे बनेगा? क्वेश्चंस बनेगा कि जो सत्रवसान विघटन या फिर सत्र को आहूत करने की जो इनकी शक्ति है वो किस प्रकार की शक्ति मानी जाती है, विधायी शक्ति मानी जाती है, न्यायिक शक्ति मानी जाती है या फिर कोई अन्य। तो इस तरह के क्वेश्चंस भी आपके एग्जाम्स में आएंगे। ठीक है, चलिए यहाँ पर एक छोटा सा टॉपिक है, जैसे आर्टिकल एक को एक बार देख लीजिएगा। 163 क्या कहता है आर्टिकल एक तो इसमें प्रावधान है कि मंत्रिपरिषद का राज्यपाल को सहयोग करना। मुख्यमंत्री की जो मंत्री परिषद होती है, क्या होती है? मंत्री परिषद का राज्यपाल को सहयोग करना, राज्यपाल को या गवर्नर को सहयोग करना, जो मैं आपको बता रहा था। लेकिन इसको प्रॉपरली संविधान में अनुच्छेद के द्वारा वर्णित किया गया है कि एक जो हमारे राज्यपाल होते हैं और हमारे मुख्यमंत्री व उनकी मंत्री परिषद जो होती है, ये राज्यपाल की सलाह के लिए होती है। जैसे मैंने अभी आपको कुछ समय पहले बताया था कि भाई जो हमारे गवर्नर हैं इनकी मदद के लिए, इनको सलाह देने के लिए या इनको सहयोग देने के लिए मंत्रिपरिषद होती है, है ना। तो ये मंत्रिपरिषद जो होती है किसको हेल्प करेगी? ये मंत्रिपरिषद हमारे राज्यपाल को हेल्प करती है। ठीक है, ये आर्टिकल एक में इस बात का प्रॉपरली उल्लेख किया गया है। यहां तक आपको किसी को भी कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए। ठीक है, चलिएगा, यहां तक मैं उम्मीद करता हूं कि आपको किसी भी प्रकार का कोई डाउट नहीं होगा भाई। ठीक है, हाँ तो मृत्युदंड से क्वेश्चंस काफी बार आए हैं भाई, है ना। मृत्युदंड के अलावा एक और है, यहाँ पर एक और ऐड करेंगे मृत्युदंड के अलावा, जो सैन्य सजा पाए हुए व्यक्ति है, अगर किसी को सेना के द्वारा सजा पाई गई है, सैन्य शक्ति, है ना, सैन्य शक्ति या सैन्य द्वारा सजा पाए व्यक्ति को, पाए व्यक्ति को क्षमादान का प्रावधान नहीं है, क्षमादान का rajyapal को प्रावधान नहीं है, rajyapal को प्रावधान नहीं है, प्रावधान नहीं है, नहीं है, ध्यान रखना, हमारे rajyapal को ये प्रावधान नहीं है जो क्षमादान पाए हुए हैं। क्लियर? ठीक है, चलिएगा। तो ये था आज का आपका सेशन। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको बेहतर लगा होगा। आप कोई भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे होंगे तो ये क्लास आपको बड़ा यूज़फुल होगा, तो आप इसको बहुत बेहतर तरीके से देखकर नोट्स बनाएंगे। इसी प्रकार की और भी आपको वीडियोस मिलती रहेंगी जो आपको काफ़ी हेल्प करने वाली हैं। तो आप अच्छे से अपना एग्ज़ाम दें, प्रिपरेशंस को अच्छा करें। इसको पढ़ने के बाद क्वेश्चंस पेपर ज़रूर लगाएं, एक बार प्रीवियस ज़रूर देखिएगा कि क्वेश्चन यहाँ से वाकई में आते हैं या नहीं आते हैं। ठीक है, तो नेक्स्ट is मतलब इसी तरीके के वीडियो आपको मिलते रहेंगे। तो तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।